गुर्मानिक स्टुडेंट्स, वेलकम पूद ओनलाइन क्लासिस और वंडरेट पॉब्लिक स्कूल हम लोग हमारा चैप्टर बागी कंटीन्यू करते हैं हम इसमें नेक्स्ट टॉपिक अपड़ रहे हैं जिसका नाम है वीडिंग वीडिंग क्या होते हैं इसको समझाएंगे मैंने अन्वांटेड प्लांट ग्रोग अलाउंग विद दा मेन क्रॉप बहुत सारे अन्वांटेड प्लांट जैसे आपने खेत पाने डाला तो जरूर थोड़ी हो पानी सिर्व आपकी क्रॉप को मिले वो जबता है गाजार गास को मिल जा वो भी उग जाएगी तो वो जो अन्वांटेड मतलब जो नहीं चाहिए लेकिन उग क्या वो सारे प्लांट जिलाते हैं वीड्स वो सारे प्लांट क्रॉप वाटर, नूट्रियंट, सॉनलाइट वो क्या करते हैं या कि आपके जो में क्रॉप है उसके सथ कॉंपिशन करें कैसे वाटर के लिए नूट्रिशन के लिए शनलाइट के लिए और में क्रॉप की ग्रॉप को थोड़ा रोग देगे वीड्स मज़ने रिमूव इसी लिए वीड्स को वा सा अटाना बहुत जरूरी है जो वीड्स आए में क्रॉप खाल रहे रहा है दप्रोशस आप दूवन वीड्स को करते हैं यह कहलाती है हमारी विड्स weeds can be removed by hand और using tools like travels, kurpi side में देख पर आप डागराम में and hello इन सब method की मदद से weeds को अठा सकते हो nowadays farmer use chemical called weedicide to destroy weed आज कल के टाइम बे farmer weedicide नाम के chemical को use करते हैं जिसकी मदद से weeds होती ही न अपना भी मरज़त next is crop protection plants can be protected from pest, कीड़े मकोडों protect करना है, spraying pesticide वो दबाई जो pest को मारे, insecticide वो दबाई जो insect को मारे putting up scarecrow to scare by the birds देखा आपने कभी खेत में एक कुतला लगा जेते हैं उसको scarecrow गते हैं उस्वे क्या होता है, जितने भी birds आती है, उसको लगता है कोई इंसान है तो उससे खेज साब के दूर रहती है अब असल को रुपसान ने करती है plants can be protected from disease by अब उसको disease से protect करना है तो क्या करना है? soaking seeds in fungicide seed बौने से पहले उसको fungicide लगा लो fungicide मतलब फफूंद नहीं आईगी इस पर anti-biotics चड़क दो ताकि आपके कोई बिमारी ना लगे crop में spraying fungicide antibiotics on standing crop अगर वीज में नहीं डाले कोई बात नहीं जब plant बड़ा हो जाया हलका सा बड़ा उन लगे तो उसमें spray कर दो फिर harvesting harvesting क्या है आपकी crop में आपने पाने डाल दिया बीज बोर दिया protect कर दिया सब हो गया अब crop पक के बिल्कुल तयार हो गई तो काटना पड़ा गर उसी काटने की process कम केते harvesting when the crop mature it has to be cut close to the ground उसको जमीन के पास से बिल्कुल काट देते the process of cutting mature crop plants is called harvesting और इसी process कम लोग harvesting करते है it is done आई तरवा सीकल समझते है एक q shape का होता circle shape का उससे कटी या थी फसल या फिर machine से जिस machine का नाम है harvester यहा तक आपको समझ बहा है मैंने क्या बोला फिर threshing की बात करते है threshing क्या चीज़ है आपने फसल को काट दिया सब होगे अब बारी किस की है फसल तो कड़ी लेकिन उसमें से उसके दाने काम के है plant थोड़ी काम दा गेव की बात करो गेव की फसल है की उसके उपर जो गेव लगते वो काम के उसका plant के काम आएगा तो हर्वेस्टिंग में अपने plant को वे साथ में काटा लेकिन threshing में हम गेव को अलग करेंगे उन सभी plants से the process of separating grain from the harvested crop is known as threshing जो process इसके द्वारा जिसके through crops को उसके grains से separate करते हैं threshing is done by spreading the harvested crop on the ground कैसे कैसे करेंगे जमीन पर फैला दो crop को उसके उपर चलते रो चलेंगे उससे डबाव पड़ेकर प्रेशर से उसके grains अलग अलग हो जाएग animals such as bullock, camel are used for this purpose या तो इंसान को इस्तवाल कर लो या किसी animal को यूज कर लो या बड़ी बड़ी जो farms होते बड़े बड़े खियक होते है वह थ्रेशर का यूज करते हैं इन सब चीजों के लिए समझ मा रहे हैं फिर विनोई, after threshing the shaft is removed from the grain by a wind एक बास सोचो, आपने threshing कर दी, उसके बड़े बड़े सारे particles अला हो गए लेकिन कुछ न कुछ कच्रा अभी भी रही है उसमें हलका वाला उस हलके वाले को तो अलग करना है उसके लिए हम करते हैं बिनोई क्या करना है, साइट में डागरा में देखो एक इंसान उपर घड़ा होगा उपर से नीचे की सड़ गिरा रहे उसमें क्या होगा, हवा चलेगी हवा की साइट जो हलके कच्रा अभागर है वो सत्तो उर जाएगा और जो भारी अपका अनाजे सीजल से दाना है, ग्रेव वो नीचे गिर जाएगा आफ्टा थ्रेशिंग, शाफ शाफ मतलब कच्रा इस रिमूव फिल एंग 기 व्योंई बाया गिर बाया में इस विल जाएगा इस पिज्ट्फटरी जाएगा लेकिन जो मतलब कच्रा अन्हा का वो हवा की वजे उसे ऑस ज्राएगा इस तारफ से आपके बायामर्यो जाएगा लंग से सर्प्रेट हो जाएंगे और प्यार निकलेगे समझ में आया तक आगेगा अपन लोग नेक्स वीडियो में देखते हैं